सबसे पहली चीज़ जो है ना वो ये है कि आपने इस formula को फॉलो करना है कि जब आप कोई भी पर्टिकुलर blog लिखने जा रहे हो तो ये एक formula है, on date, writer, post type, vehicle और कैटेगरी। अब मैं इस formula को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं तो बात थोड़ी सी और समझ में आना शुरू हो जाएगी। जब भी हमें कोई भी पर्टिकुलर blog लिखने का इरादा हो और हम content marketing के थ्रू अपनी ऑडियंस को लेकर आना चाह रहे हों, जैसे कि मैंने पहले वाले सेशन में आपको मुख्तलिफ़ तरह की अपॉर्चुनिटीज़ बताई थी कि क्या वजूहात होती हैं जिसकी वजह से हम content क्रिएट करते हैं और उससे अपनी ऑफ़र्स को ग्रो करते हैं, अपनी ब्रांड अवेयरनेस ग्रो करते हैं, हमारी जो है वो लीड्स जनरेट होती हैं, कस्टमर्स जनरेट होते हैं। उसके ऊपर मैंने आपको एक ये content लाइफ साइकिल आपको टोफो, मोफो और बोफो के बारे में बताया था। सबसे पहली चीज़ जो आपके जहन में आनी चाहिए वो आनी चाहिए कि भाई ठीक है, हम किस तरीके से अपने लिए content के आइडियाज़ क्रिएट करें। और उसके लिए उससे भी पहले मैं आपको ये पर्टिकुलर formula टीच करना चाहता हूँ। इसमें 5 एलिमेंट्स हैं और ये आप जब content की प्लानिंग कर रहे हो तो इन 5 एलिमेंट्स को जो है वो आप इसी तरीके से जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है लिख दें कि भाई आप अपनी पब्लिश डेट क्या करना चाहते हैं। सपोज़ आपने कहा कि भाई मैं जो हूँ वो 12/11/2020 को पब्लिश करना चाहता हूँ, ठीक है। अब हो सकता है कि वो पब्लिश content आप खुद राइटर हों या आप किसी से राइट करवा रहे हों, दोनों चीज़ें मुमकिन हैं। आपको ऐसे लोग मिल जाएंगे, फाइवर पे भी मिल जाएंगे और blogpost.com पर भी मिल जाएंगे। बहुत सारे ऐसे घोस्ट राइटर होते हैं। घोस्ट राइटर वो राइटर्स होते हैं कि जो अपनी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करते, आपके लिए लिख के दे देते हैं, आप उनको पैसे दे दें, वहाँ पे आपका नाम या आपकी कंपनी का नाम आ जाता है। तो बहरहाल अगर आपने खुद ने लिखना है तो आप यहाँ पर अपना नाम लिख दें। फिर आपके पास तीसरी चीज़ आती है, वो आती है पोस्ट टाइप।
तो ये जो एलिमेंट है पोस्ट टाइप, इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि कितनी टाइप्स की पोस्ट हैं, कितनी तरह के आप ब्लॉग्स क्रिएट कर सकते हैं। तो ये पूरा एक थोड़ा सा डिटेल्ड है, मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। लेकिन पोस्ट टाइप का मतलब ये है कि कुछ ऐसी ब्लॉग पोस्ट होती हैं जो how to से रिलेटेड होती हैं, जैसे Youtube के अंदर how to से रिलेटेड होती है कि how to cook biryani, how to travel to Europe, how to run first Facebook marketing campaign, how to write a blog, how to write first blog, इस तरह का how to की। और फिर दूसरी टाइप का जो ब्लॉग होता है वो होता है लिस्ट पोस्ट, कि आप उसके अंदर जो है वो मुख्तलिफ तरह की जो है वो लिस्ट दे देते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर काविश चाहे कि भाई कौन सी 10 ऐसी पाकिस्तानी डिशेस हैं जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं पाकिस्तान के अंदर और लोग ज़्यादा उसको खाते हैं या ज़्यादा उसकी रेसिपी को सर्च करते हैं, तो क्या करेगा, उसका जो मेन कंटेंट होगा वो तो यही होगा कि आप वो लिस्ट क्रिएट कर देंगे, लेकिन उसको इस तरतीब से क्रिएट करना पड़ता है कि वो एक अच्छा खासा ब्लॉग का कंटेंट बन जाए और उससे आपकी ऑडियंस जो है वो इंगेज हो। तो ये दो एग्जाम्पल मैंने आपको दे दी, लेकिन बहुत सारे ब्लॉग के टाइप्स हैं जिसको मैं भी आपको बताऊंगा तो आपको मज़ीद आइडियाज़ भी इसमें मिल जाएंगे। तीसरी चीज़ आप यहाँ पे बताते हैं व्हीकल। व्हीकल का मतलब ये होता है कि आप उसके अंदर टेक्स्ट की, सिर्फ टेक्स्ट की सूरत के अंदर जो है वो ब्लॉग लिखेंगे, या उसमें वीडियो भी शामिल करेंगे, या उसमें ऑडियो शामिल करेंगे, या इमेज। तो आप इसके कॉम्बिनेशन से भी आप अपने ब्लॉग के अंदर इसका कॉम्बिनेशन भी शामिल कर सकते हैं। आप सिर्फ टेक्स्ट और इमेज की सूरत के अंदर भी अपना ब्लॉग लिख सकते हैं, आप वीडियोस को भी ऐड कर सकते हैं। तो ये हमें डिसाइड करना होता है कि किस तरह का कंटेंट है और उस कंटेंट को फिर हम उस पर्टिकुलर व्हीकल को सेलेक्ट करते हैं कि ये हमारे ब्लॉग के अंदर जो है वो व्हीकल्स होंगी। व्हीकल का मतलब यही होता है कि आप किस तरीके से अपना मैसेज कम्युनिकेट करेंगे। और कैटेगरी का मतलब ये होता है कि आपका वो ब्रॉड टॉपिक, आया वो digital marketing से रिलेटेड है, आया वो फूड से रिलेटेड है, आया वो क्लियरिंग फॉरवर्डिंग के बिजनेस से रिलेटेड है, आया वो रिटेल बिजनेस से रिलेटेड है, आया वो ट्रैवलिंग से रिलेटेड है, किस चीज़ से रिलेटेड है। तो आप इस formula को यूज़ करके ये पर्टिकुलर 60 सेकेंड के अंदर जो है आप ये पर्टिकुलर चीज़ कर लेते हैं।